वीडियो शुरू करने से पहले इस शज्रा नसब को घोर से देखो ताके आप लोग इन कौमों की आपसमे नसब के बारे में चान सके आप लोगों की आसाने के लिए बताता चलो कि खर्शबॉन सर्बन बैंद का इस अब्दुलशेद का बेटा था खर्शबॉन की तीन बेटे कंद, जमंद और कासिते, कंद की दो बेटे घोरियाखिल और खुशी, खाखिय या शेखिय पैदा हुए खुशी की पहली बेवी बसो से तर्क, जिसकी नसल तर्कलाने से मशहूर है पैदा होगा, और दोसरी बेवी मरचाना से मुख या मक, जिसकी नसल के गयाने से मशहूर है और मंद पैदा हो गए मंद के दो बेटे युसुफ जिसकी नसल युसुफ जई से मचहुर हुआ और उमर पैदा हुए उमर से एक बेटा मंदर पैदा हुआ मंदर की पहली जोजा से उस्मान जई और खिजर या उतमान जई पैदा हुगए और दूसरी जोजा से रजरी ये जखतर पैदा हुआ इसलिए में जब भी अपनी वीडियो में खाखे, खुशी ये शखे का जिकर करो तो उसका मतलब तरकलानी, डिगयानी और मंद है मंद से मुराद यूसफ जई बहेरा पिटे खजाने के मुताबर, खर्शबन अपने बाप सर्वन और चचा बैट से इजासत लेकर अपने अलाग के साथ कोच किया और अरगस्तान के हदोद घंडरान और सूरगर के आसपास आबाद हो गए, जो गोरा मुरगा के नाम यादी जाती है गोरा मुरगा की माने सरसब्स चमन है अखंग दरेजा के रिवायत के मुताबर, जब पस्तोनों ने पिंदार और आसपास के अलागर को अपने दर्मियान में तक्सिम किया तो तरेनों का हिस्सा कंद और जमंद याने खुशे खिल और घुर्या खिल के दर्मियान हुआ यही वज़ा थी, जिस वज़ा से कंद और जमंद की उलाद अच्चे और बरे वक्तों में एक तूसरे से दूर रहे एक रिवायत की मुताबक, कंद की उलाद में खुशी या शखी या खाखी के जमीन तरेनों के साथ था जो अर्गस्तान के नहर के नस्दीग थी और इसी के साथ तरेन भी थे जैसा कि आजकल पस्तों एक दूसरे के साथ जमीन पर जगड़े करते फिक उसी तरह उस जमाने में तरेन और खाशे कबिलों में किसी बात पर दिल आजारे हो गए और दोनों के दर्मियान सफ़ जंग हो गए जिसमें खाशे खिलों को बहुत नफसान पहंचा और कि लोग मारे गए जिसके नतीजे में खुशे कबिला अपनी जमीन से निकलने पर मजबूर हो गए जमन्ग और घोरिया खिल कबिला दोरी की वज़ा से खाशे कबिली की मदद को न पहंच सका खाशी जब अपने जमीन से कोच कर गए तो गोरिया खिल की पास गए और उससे रहने के लिए जमीन मांगी गोरिया खिलों ने एक विरान इलाका खुशी को दे दिया कहदे है कि कुछ मदद बात कंधार में बावाकु बाहर के खुब बार्शे होने लगी जिसकी वज़ा से इलाका खुबसर सबस वो शादा हुआ जो गर्मी की मुसम शुरू होते ही सबस गास जमीन पर खुश्ट हुआ करता था जिससे साल बर इस खुश्ट गास को मवेशी काकर गुजारा करते थे लेकिन उस बार ज्यादा बारेश होने की वज़ा से सारा गास बारेश की पाने ले गया जिसकी वज़ा से घुरिया खिल की मवेशी नाबोध होने लगे घुरिया खिलों ने खाशी को जो जमीन दिया था उससे वापस मंगने लगा जिस पर खाशे कबिले ने इंकार किया जिस पर खाशी और गोरी में चंग चिर गए खुशी इस बार भी शेक्स्त का गए और खाशी को उस समिन से बेदुखल कर दिया गया इसकी बाद कारा नौश्की में आबाद हो गए ये जगह दस्दलोग के करीब बलुचिस्तान के शुमाल पर वाके है दस्दलोग जो नमक का सहरा है और अब कौम बलुच के कलात का कब्जा है अलगर्ज उस वक्त कौम युसुफ जए और मंदर जो कौम खाशी की एक शाख है बहुत तोरी थी कुछ अर्सा की बाद चौदूई इस्वी के शुरू में गारा और नौशके से बेदुखल होकर सिदा काबिल की तरफ रवाना हो गए इस दोरान उत्मान खिल भी गुमल के रस्ते खाशे काबिले के साथ मिल गए और एक साथ काबिल की तरफ रवाना हो गए उसी दिन से उत्मान खिलो और खाशी में उतफाप और गूंद पाइम हो गई काबिल पर आबाद होने के कुछ मदद बाद मुहम्मद जई जो जमन्द का एक शाख है अपने बायों से किसी बात पर नाराज होगा और खाखे खिलो के साथ हो गई खाखे खिल की जमात उन लोगों से बहुत मुस्बोट हो गई मिर्जा अल्वबैग इबने अबु साइद मिर्जा की तख्त निशने काबिल के वक इस पॉम ने उसकी मदद की और अपकी एानत से उसने काबिल पर इस्तखलाल पाया मिर्जा अल्वबैग इब्तिदा में इस पॉम पर बड़ा महरबान था लेकिन जब उस पॉम की तादाद वो दोल्त में तरखते हुई तो अपने घरूर की वजह से मिर्जा की हुकुमत को बे अजुग समझने लगे और सरकुछी वो फसाद की तरफ रागे भो गए काबिल की राया को आजार पहंचाने लगे यहां तक की मिर्जा की मलाजमों का माल भी मुखफूज नहीं रहा कहदे है कि ये लोग बाद्शाह के खास देवान खाना में बैट कर नाजिबा हरकते करने लगे उन हरकतों से बाद्शाह इतना तंध हो चुका कि इस पॉम को अखराज की बारे में सोचने लगा चुनके अब मिर्जा अलुबैक का अफ्तियार जयादा हो गया था और अपने हमकॉम महुलों की आने से काफी ताकतवर हो गया था मिर्जा की अब बर्दास्ट का वक्त खत्म हो चुका था आपने उनकी बर्बादी का समान तेयर करने लगा आपने सबसे पहले गगयानी और यूसफजई में नफरत डालिनी शुरू कर दी और एक दिन ऐसा आया की गगयानी और यूसफजई में एक औरत की एज़त पर जंग चिर गए जिसमें मिर्जा ने गगयानों के साथ मिलकर यूसफजई पर लुश्किर कुशी कर दी उनमें से चंग लोग मारे गए और बागे पहारों के दरू में गौस गए उस वक्त इस पौम में तीन शेख मशहूर थे उनमें दो बाई मदाद और दूसरा मदद जो यूसफजई के शाख इसा जई से थे और थिसरा शेख उस्मान मिले जई से था उन तेनों के घैब कोई पर उतबार करके उनमें से एक को प्यादो का सर्दार बना कर जंग पर अमादा हो गए मिर्जा के फोच जिसमें गगयानी बीती यूसफजईू से जंग में शिक्स्त काई उस कामियाबी के बाद ये कौम बड़े फखर से पहारों से निकल गए हाकम काबिल के पास सुला के अलावा कोई चारा नहीं था एक रोज जियाफ़त खुरी यानि महमान नवाजी के बस्ते नो सो मुश्रान खाशी के मिर्जा अलुबैक के पास आए ये सब लोग बे असलहा थे इन में से एक महमुद वल्ब मुहमद शाख चगरजई के पास खंजर थी जो चूपके से अपने शलवार में चौपा कर ले गई थी जब दरवार में गए तो महमुद ने मिर्जा की बद नेती देखा वो अपने हमराहियों से कहा कि अगर अप लोग कहे तो में मिर्जा को मार डालो मगर सबने मना किया की हप नमक रखना चाहिए इन सरदारों का खयाल था कि शायद हमारे साथ कोई बुरा नहीं करेगा लेकिन पौमे गगयाने से जिंगा नामी शखस जो युस्फ जयो का दोशमन था उसने मिर्जा को मुशरा दिया कि इतने सारे मुशरान एक जगर बगहर किसी हितियार के नहीं मिलेगा और उस सुला पर आपको कभी भी चिंग से बेटने नहीं देंगे इस मौपे को घनेमत समझ कर सब को पतल करना चाहिए इस नालायक की असलाह पर उसने अमल करके सब को बांग लिया और एक एक को पतल करने लगा उस वक्त मलेक सुलिमान जो मलेक अखमत का चचा था मिर्जा से इलतिजा की की मेरा दो सवाल है अवल ये की हमारे मरने के बाद हमारे चोटे बचे और औरतों प्रिद नहीं करना बल्के उसको इजाज़त दे की वो जहा जाना चाहते है इसे जाने दो और दोसरा सवाल ये की मलेक अखमत को नहीं मारना मिर्जा ने दोनों सवालों को मान लिया और कहा कि मैं तो सोच रहा था कि अप अपने लिये या फिर दोसरे दोसर या तिन सो सरदारों के लिए सवाल करेगा जिसकी जवाब में सुलिमान ने कहा कि मेरा सर मेरे दोसरे अज़ेजों से अहम नहीं है जब वो मुर्ते है तो मैं उनसे पहले मर जाने को तेयार हो अर्जिये कि मिर्जा ने मलेक अहमद और बाके कई सर्दारों को छोड़ कर सब पतल कर दे गए काबिल के पतब में सिया सिंग पहार के दामन में एक मपरा है जो शहिदों के मपरा पर मचहूर है कहदे है कि उस मपरे में उन लोगों को दफन किया है यहाँ पर शेख उस्मान मलेरी की रोजा मुबारक भी है जो उस वक्त की एक बुज़र्ग और नेक इनसान था और खाखे खिलो का पेर भी था यह वक्त इन पबेलों के लिए आसमाईश का वक्त था यूसफ जयू ने वहाँ से हचरत करके पेशावर के आसपास के अलापे में आये और बड़ी तकलिफे उठाई फिर एक दिन ऐसा आया कि ये लोग पेशावर से लेकर बोनीर तक काबिज हो गए यहाँ आने की इस कौम की एक लंबी कहानी है जिसको एक दिन जरूर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा